नमस्कार। महाकवि कालिदास ने कुल सात ग्रंथ रचे, जिसमें से तीन महाकाव्य थे, सॉरी, दो महाकाव्य, दो खंडकाव्य और तीन नाटक। दो महाकाव्यों में रघुवंशम और कुमारसम्भव। आज हम कुमारसम्भव के पंचम सर्ग का अध्ययन शुरू करेंगे। कुमारसम्भव में कुल सत्रह सर्ग हैं। इस महाकाव्य में कुमार का मतलब है भगवान शिव और पार्वती के पुत्र कार्तिकेय और कुमार संभवम यानी उनकी उत्पत्ति अथवा उनका जन्म। तो यह शिवपुराण से ली गई कथा है, उसके आधार पर इस महाकाव्य की रचना की गई है। इस महाकाव्य में देवताओं द्वारा दैत्यों से परेशान होकर जब वो ब्रह्मा जी के पास गए और ब्रह्मा जी ने उन्हें कहा कि यदि पार्वती और भगवान शंकर के पुत्र का जन्म होता है, वह ही इन दैत्य वृत्रासुर का वध कर सकता है। तो देवता उनके भगवान शंकर और पार्वती जी की विवाह करवाने का प्रयत्न करते हैं। तो इसके पहले वाले चार सर्गों में भगवान भगवान या देवताओं के द्वारा नारद जी को हिमालय के पास भेजना, वहाँ उनकी पुत्री के उत्पन्न जन्म होने पर उनको उस पुत्री का भगवान शंकर से विवाह रूपी भविष्यवाणी करना तथा अंत में पार्वती के द्वारा भगवान शंकर को प्राप्त करने के लिए जो जो प्रयत्न किए गए थे उन सब का वर्णन है। यहाँ पर आगे अपना प्रथम सर्ग है, नहीं पंचम सर्ग है, उसका प्रथम श्लोक। तथा समक्षं दहत मनोभवं पिनाकिना भग्न मनोरथा सती निनिंद रूपम हृदयेन पार्वती प्रियेषु सौभाग्य फला ही चारुता। तो कहते हैं तथा समक्षम, तथा यानी उस प्रकार से, समक्षम यानी आंखों के सामने, दहता यानी कि भस्म होते हुए या जलती हुई, मनोभाव, मनोभाव का मतलब होता है इच्छाओं को देख करके, पिनाकिना, पिनाकिना का मतलब होता है भगवान शंकर के द्वारा, पिनाक भगवान शंकर के धनुष का नाम है।
तो जो पिनाक धारण करता है वह पिनाकिना पिनाकिना यहाँ तृतीया एक वचन। तो पिनाकिना यानी भगवान शंकर के द्वारा भग्न मनोरथा सती, जिसकी इच्छाएँ मर टूट गई है, भग्न यानी टूट गई है, ऐसी सती यानी वह पार्वती तथा समक्षम उस प्रकार से आँखों के सामने मनोभवम दहता पिनाकिना, उनकी मनोभव यानी इच्छा को पिनाकिना यानी भगवान शंकर के द्वारा जलाने पर निनिंद रूपम पार्वती हृदय, पार्वती ने हृदय ने अपने हृदय से निनिंद यानी निंदा की, रूपम यानी रूप की, अर्थात पार्वती ने अपने हृदय से अत्यधिक निंदा की। क्यों? तो कहा है कि प्रियेषु सौभाग्य फला ही चारुता। चारुता का मतलब होता है सुंदरता, कि सुंदरता कैसी होनी चाहिए या सुंदरता क्या है? तो कहा है चारुता यानी कि सुंदरता प्रियेषु सौभाग्य फला, यानी कि प्रियेषु अपने प्रेमी को सौभाग्य फला यानी कि मिला दे, इस प्रकार सौभाग्य रूपी फल मिल जाए, जिस सुंदरता के कारण प्रेमी रूपी फल प्राप्त हो जाए वह सुंदरता ही वास्तविक सुंदरता है। इसीलिए पार्वती अपनी सुंदरता की निंदा कर रही है कि मैं भले ही लोग कहे कि सुंदर हूँ, लेकिन जब तक मुझे मेरा मनवांछित पति नहीं मिल जाता तब तक मेरी वह सुंदरता कुछ काम की नहीं है। तो वापस से देख लेने, यानी तथा यानी उस प्रकार से समक्षम यानी आँखों के सामने पिनाकिना मनोभवम दहता, पिनाकिना यानी भगवान शंकर के द्वारा मनोभवम यानी कामदेव को दहता यानी यानी जला दिया था, ए वो सब आँखों के सामने देख करके सती भग्न मनोरथा, पार्वती की सारी इच्छाएँ टूट गई और पार्वती पार्वती ने रूपम यानी अपने रूप की हृदय निंदा, हृदय से निंदा की ही। आगे कहा प्रियेषु सौभाग्य फला ही चारुता, प्रियेषु सौभाग्य फला ही चारुता यानी कि जो सुंदरता प्रिय को मिला दे वही सुंदरता वास्तविक होता है। यहाँ पर अर्थांतरन्यास अलंकार है। पंचम सर्ग में सारे पद्य वंशस्थ छंद में है, उसका लक्षण है जतौ तु वंशस्थम मुदिरतम जरौ, अर्थात ऐसा पद्य जिसमें प्रत्येक वर्ण चरण में बारह बारह वर्ण हो, जगण तगण जगण और रगण इस क्रम में, ठीक है। आगे नेक्स्ट पद्य है।
ये सा कर्तुम अवंद्य रूपतां समाधिम आस्थाय तपोभिरात्मनः अवाप्यते वा कथम अन्यथा द्वयं तथाविधं प्रेमहं पति च तदा तादृश। तो कहा ये यानी इच्छा की, सा यानी उस पार, पार्वती ने कर्तुम यानी करने की अवंद्य रूपता रूपता यानी अपने रूप या सुंदरता को अवंद्य अवंद्य का मतलब होता है सफल बनाने में। अर्थात पार्वती ने अपनी सुंदरता को सफल बनाने की इच्छा की। अब वो सफल अपनी सुंदरता को सफल कैसे बना रही है? तो कहा है समाधि आस्थाय, समाधि में स्थित होकर के तपो भी यानी तपस्या के द्वारा आत्मनः रूपताम अपनी सुंदरता को अवंद्य कर तुम सफल बनाने की सा ये उस पार्वती ने इच्छा की। आगे कहा है कि अवाप्यते वा कथम अन्यथा द्वयम, अवाप्यते यानी प्राप्त किया जा सकता है, कथम यानी किस प्रकार से, अन्यथा यानी और दूसरे रास्ते से, अर्थात और क्या रास्ता है जिससे प्राप्त किया जा सकता है, क्या प्राप्त क्या किया जा सकता है? तो कहा है द्वयम यानी दोनों ही, कौन कौन दोनों? तो कहा है तथाविधम प्रेमम, उस प्रकार का प्रेम, किस प्रकार का? जिस प्रकार का पार्वती भगवान शंकर से करती थी। तो कहा है पार्वती जी शंकर से जो उस प्रकार का प्रेम कर करती है वो प्रेम और पति च तादृश है, और भगवान शंकर की सदृश पति, इन दोनों को प्राप्त करने के लिए कथम अवाप्यते अन्यथा, और किस रास्ते से प्राप्त किया जा सकता है, अर्थात भगवान शंकर और उनके प्रति जो प्रेम है उन दोनों को प्राप्त करने के लिए पार्वती समाधि में आस्थाय, समाधि में स्थित होकर के आत्मनः रूपताम अवंध्यम कर्तुम ये अपनी सुंदरता को सफल बनाने की इच्छा की। इस पद्य में भी वही वंशस्थ छंद है। नेक्स्ट, निशम्य च एनां तपसि कृत उद्यमां सुतां गिरीश प्रतिशक्त मानसां उवाच मेना परिरभ्य वक्षसा निवारयन्ति महद्मुनिव्रतात्। तो कहा निशम्य यानी सुना, च यानी और, एनाम यानी इसको, किसको? पार्वती को, तपस्ये कृत उद्यमाम, तपस्या के लिए तत्पर इस पार्वती के बारे में निशम्य यानी सुन करके, सुताम, सुता कौन? पुत्री, गिरीश प्रति सख्त मानसाम, अपनी पुत्री के बारे में सुना। बोले पुत्री कैसी? तो कहा गिरीश प्रति सख्त, गिरीश यानी भगवान शंकर, के प्रति शक्ति यानी आसक्त मानसाम यानी मन वाली। देखो यहाँ पर पार्वती के विशेषण क्या क्या है। देखो विशेषण का ध्यान रखना है कि जो विशेष विशेषण कौन होता है कि संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले होते हैं। तो संज्ञा और सर्वनाम को तो अपन कहेंगे विशेष्य, और उनकी जो विशेषतावाची शब्द है वो सब है जो विशेषण है। तो यहाँ पर विशेष्य कौन है? तो कहा है सुताम यानी कि पुत्री। अब वो पुत्री कैसी है? तो कहा है गिरीश प्रति सक्त मानसाम, भगवान के शंकर के प्रति आसक्त मन वाली, और तपसे कृत उद्यमाम, और तपस्या के लिए तत्पर ऐसी एनाम सुताम इस पुत्री के बारे में निशम्य यानी सुन करके उवाच मैना, मैना बोली परिरभ्य वक्षसा, वक्षसा का मतलब होता है छाती से, परिरभ्य यानी आलिंगन करके मैना उवाच निवारयन्ति महत्व मुनिव्रतात, बहुत महान मुनिव्रत। मुनिव्रत का मतलब क्या है? तो वह मुनिव्रत होता है जो तपस्वी इत्यादि करते हैं, मौन जो मौन धारण करते हैं, तपस्या करते हैं, नियम व्रत पालन करते हैं। तो कहा इस प्रकार जो कठोर तपस्या का कार्य करने वाली थी उस महान मुनि व्रतात यानी महान तपस्या के कार्य से निवारयंती यानी रोकती हुई मैना उवाच, मैना बोली। एक बार पुनः देख लें कि गिरीश प्रति सक्त मानसाम, भगवान शंकर के प्रति आसक्त मन वाली, तपसे कृत उद्यमाम और तपस्या के लिए तत्पर, एनाम यानी इसको, एनाम सुताम इस पुत्री के बारे में निशम्य यानी सुन करके वक्षसा परिरभ्य छाती से आलिंगन करके महतो मुनि मुनिव्रतात निवारयंती महान तपस्या के कार्य से रोकती हुई मैना उवाच, मैना बोली। क्या बोली? तो कहा है कि मनीषिता सन्ति गृहेषु देवता तप क्व वत्से क्व च तावकं वपुः पदं सहित भ्रमरस्य पेलवं शिरीषपुष्पं न पुनः पतत्रिणाम। तो कहा है पुत्री से कह रही हैं कि मन ही सीता यानी मन की इच्छा के अनुरूप संति यानी है गृहेशु यानी घर में ही देवता, कि अपने घर में ही आ तेरी जो इच्छा है उसके अनुरूप देवता विराजमान है। क्व तप कहाँ तो वो कठोर तप, वत्से यानी हे पुत्री, क्व च तावकम वपु और कहाँ तावकम यानी तुम्हारा, वपु यानी शरीर, अर्थात तुम्हारा शरीर तो बहुत कोमल है और तपस्या बहुत कठोर है, तो इन दोनों में सामंजस्य नहीं हो सकता। अब देखो वो उसका उदाहरण दे रही है दृष्टांत के रूप में कि पदम सहित भ्रमरस्य पेलवम, पेलव को का मतलब होता है जो नवीन पुष्प की कली निकली हुई है जो बहुत कोमल होती है, तो कोमल शिरीष पुष्पम यानी शिरीष का जो पुष्प है वो भ्रमरस्य पदम सहित, भंवरे भंवरे के पदम यानी पैर के भार को तो सहित यानी सहन कर सकता है, न पुनः लेकिन नहीं कर सकता पतत्रिणा यानी पक्षियों की, अर्थात जो पक्षी होते हैं उन पक्षियों के भार को तो वो भंवरा सहन नहीं कर सकता। भंवरा नहीं, सॉरी, शिरीष का पुष्प है जो वो पक्षियों के तो क्योंकि वो वजन में ज़्यादा होते हैं इसीलिए वो पत्ते फूल वो उसके बाहर को तो नहीं सहन कर सकता, लेकिन भंवरे को बाहर को सहन कर सकता है। उसी प्रकार तुम्हारा ये जो कोमल शरीर है ये भंव उस शिरीष पुष्प के समान है जिसको जो भंवरे के भार को तो सहन कर सकता है, लेकिन जो तपस्या रूपी कठ, जो तुम कठोर कार्य है वो उस शिरीष पुष्प के लिए पक्षियों के समान भारी है, वो सहन नहीं कर सकता, इसलिए तुम्हारा ये शरीर तपस्या के योग्य नहीं है। वापस से देख लें कि वह कह रही है वाच मैना, मैना बोली कि मनीषिता देवता गृहेषु सन्ति, इच्छा अनुसार जो भी देवता है वो अपने घर में है। वत्सेन हे पुत्री, क्व तप कहाँ तो कठोर तपस्या, क्व च ताव क वपु और कहाँ तुम्हारा ये कोमल शरीर। पदम सहित भ्रमरस्य पेलवम शिरीष पुष्पम, पेलवम शिरीष पुष्पम जो कोमल शिरीष का पुष्प है वो भ्रमरस्य पदम सहित भंवरे के पैर के भार को तो सहन कर सकता है, न पुनः पतत्रिणा लेकिन वो पक्षियों के भार को सहन नहीं कर सकता। इति ध्रुवम इच्छा इति ध्रुव इच्छामनुशासति सुतां शशाक मेनान नियुन्तुम् उद्यमात् घ ईप्सित अर्थ स्थिर निश्चयं मनः पयच्च निम्नाभिमुखं प्रतिपयेत्। अब वापस से देखो, वापस से नहीं, सॉरी, इसको देख। इस प्रकार से, किस प्रकार के, जिस प्रकार उसने पिछले पद्य में समझाया है मैना ने सुता पुत्री पार्वती को, तो कहा इति यानी इस प्रकार से ध्रुव इच्छाम अनुशासती, दृढ़ इच्छे वाली सुता यानी पुत्री को अनुशासती यानी उपदेश देती हुई मैना उस प्रकार से उपदेश दे रही है अपनी पुत्री को, फिर भी मैना न ससाक नहीं समर्थ हो सक, सकी उद्यमात नियंतुम, उसको उद्यमात यानी जो तपस्या रूपी उद्यम करने के लिए तत्पर हुई थी उस तपस्या से नियंतुम न ससाक निवारण करने में अर्थात उससे रोकने में समर्थ नहीं हो सकी। कैसे नहीं हो सकी? तो कहा है क यानी ऐसा कौन मनुष्य हो सकता है जो ईप्सित अर्थ स्थिर निश्चय मन, इच्छित अर्थ यानी फल के लिए स्थिर दृढ़ निश्चय वाले मन को और निम्नाभिमुखम पयम और नीचे की ढलान की ओर जाने वाले पय यानी जल को प्रतिपयेत यानी रोक सके। यानी कि ऐसा कोई भी सामर्थ्यवान नहीं है जो एक तो ढलान की ओर जाने वाले पानी को रोक सके, दूसरा कि ऐसा कोई मनुष्य यदि अपने किसी इच्छित फल के लिए तत्पर है, उसने दृढ़ निश्चय कर लिया है तो वह उसको नहीं रोक सकता। इसी प्रकार पार्वती ने तपस्या रूपी जो दृढ़ निश्चय कर लिया है, उससे वह मैना नियंतुम न ससा नियंत्रण करने में या रोकने में समर्थ नहीं हुई। पुनः फिर से एक बार दें। मैना न ससाक, मैना नहीं समर्थ हुई। नियंतुम उद्यमात अपनी पुत्री को तपस्या करने में सुताम ध्रुव इच्छाम दृढ़ इच्छा वाली पुत्री को अनुशास्ति यानी उपदेश देती हुई मैना उद्यमात नियंतुम न ससाक। उद्यम का मतलब होता है प्रयत्न, अर्थात तपस्या रूपी प्रयत्न करने से नियंत्रण न ससाक नियंत्रण करने में नहीं रोक सकी। क ईप्सित अर्थ स्थिर निश्चय मन कौन है जो स्थिर निश्चय वाले मन को और ईप्सित अर्थ इच्छित फल के प्रति दृढ़ निश्चय वाले मन को और निम्नाभिमुखम पयम और नीचे की और ढलान की ओर जाने वाले जल को प्रतिपयेत यानी रोक दे।